जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार the Logical Science में। मैं हूं आलोक सिंह आतिश और आज के इस वीडियो सेशन में हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें आप सबों को कहीं ना कहीं लगातार कंफ्यूजन बना हुआ है। हाँ दोस्तों, यूं तो आप सबों को पदार्थ की अवस्था के बारे में सारी चीज़ें मालूम है, लेकिन पदार्थ की अवस्था में किस तरह से परिवर्तन होता है, कहीं ना कहीं बहुत सारे मित्र लगातार फंसते रहे। तो इसीलिए आज का जो ये सेशन है उसमें हम लोग पदार्थ की अवस्था, लोग हो गया व्यवस्था, इसको डिस्कस करते हैं। तो आइए बिना अपने समय को गंवाए हुए शुरू करते हैं आज के इस सेशन की और देखते हैं एग्जाम रेलेवेंट क्या कुछ सीख पाते हैं। मेरे मित्र, सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं किसकी, पदार्थ की। छोटा सा हम लोग एक रिव्यू ले लेते हैं, फिर बाकी आपका एक ही डायग्राम में पूरा का पूरा चीज क्लियर हो जाएगा, जो भी आप सोच रहे हैं और जो भी आपके मन में आ रहा है। मेरे मित्र, चूंकि हम लोग का जो टॉपिक है उसमें कहीं ना कहीं पहला वर्ड ही आया है पदार्थ, तो हमको ये समझना होगा कि ये जो पदार्थ है, ये जो मैटर है, इसको हम लोग कैसे डिफाइन करें। बड़े ही सरल तरीके से डिफाइन करेंगे सर। इस दुनिया में आप जितने भी चीज देख रहे हैं उन सभी में आपको एक चीज कॉमन मिलेगा, और वो कॉमन चीज क्या है? तो सर हर एक चीज में कुछ ना कुछ वजन है, कुछ ना कुछ द्रव्यमान है। क्या कॉमन मिलेगा? तो सर हर एक चीज में हमको कुछ ना कुछ मास मिलेगा, यानी कि द्रव्यमान मिलेगा। और मेरे मित्र साथ ही एक चीज और कॉमन मिलेगा कि किसी भी चीज को आप कहीं पे भी रखोगे तो सर कुछ ना कुछ जगह छेकेगा, यानी कि स्पेस ऑक्यूपाइड किया जाए। और साथ ही आप जब किसी भी चीज को खिसकाओगे पूरे ब्रह्मांड में तो आपको खिसकाने में कुछ ना कुछ प्रतिरोध का सामना करना पड़ेगा, यानी कि रेसिस्टेंस का सामना करना पड़ेगा। आप कहेंगे सर यही तो घर्षण है। तो मेरे मित्र मैं आपको यही समझाना चाह रहा हूं, इस दुनिया में ऐसा कोई भी चीज जिसमें मास हो और साथ ही जो स्पेस ऑक्यूपाई करे, यानी कि जो जगह छेके और साथ ही साथ खिसकाने पे रेसिस्टेंट प्रोड्यूस करे, यानी कि खिसकाने पे घर्षण उत्पन्न करे, आप सभी उसको क्या बोल देना, पदार्थ बोल देना। क्या बोल देना, पदार्थ बोल देना। और मेरे मित्र आप सभी ध्यान में रखना कि अगर हम लोग बात करते हैं पदार्थ की अवस्था की, पदार्थ की अवस्था की, तो आप सभी ध्यान में रखेंगे कि पदार्थ की पांच अवस्था है। कितनी अवस्था है सर? पांच अवस्था है, जिसको दो कैटेगरी में हम लोग बांट करके रखते हैं। और ये जो पदार्थ की पांच अवस्था है, इसके दो कैटेगरी कौन-कौन से हैं? तो सर एक तो लोकप्रिय अवस्था है और दूसरा अवस्था हमारा क्या होता है सर? तो चतुर्थ और पंचम अवस्था होता है। ठीक है, किस कैटेगरी में बांटते हैं? दो कैटेगरी में, एक लोकप्रिय और दूसरा चतुर्थ और पंचम। ध्यान में रखेंगे कि लोकप्रिय अवस्था में हम लोग सॉलिड, लिक्विड।
और गैस की बात करते हैं, भाई मेरे लगातार क्वेश्चन पूछे गए हैं कि निम्नलिखित में से पदार्थ की लोकप्रिय अवस्था है। और साथ ही जब हम लोग पदार्थ के चतुर्थ अवस्था की बात करते हैं तो हम लोग कहते हैं सर ये प्लाज्मा अवस्था, और जो पंचम अवस्था की बात करते हैं तो कहते हैं सर ये बीईसी है, जिसका फुल फॉर्म क्या होता है, तो आप कहेंगे Bose Einstein, Bose Einstein condensate. क्या कहते हैं? Bose Einstein condensate. इसमें कहीं से कोई शक नहीं है कि सॉलिड लिक्विड गैस के बारे में आपको बेसिक जानकारी ना मालूम हो, आप सभी बहुत अच्छे से जानते हैं। साथ ही जो यहाँ पे आपके लिए एग्जाम ओरिएंटेड जानकारी है वो ये कि मेरे मित्र आप सबों को तो मालूम ही है कि तारा चमकता है प्लाज्मा अवस्था की उपस्थिति के चलते, बिजली बल्ब में जो नियॉन लगा हुआ रहता है बिजली के बोर्ड में, सर उसमें भी प्लाज्मा होता है। हमारे स्टूडियो में फ्लोरोसेंट ट्यूब लगे हुए हैं, इसमें भी प्लाज्मा है। उच्च तापमान के चलते जो है वो प्लाज्मा का फॉर्मेशन होता है। बस एक छोटा सा बात आप सबों को याद रख लेना है प्लाज्मा के बारे में। क्या? तो आप सभी को याद रख लेना है चिला जी कि प्लाज्मा क्या है, तो ये आयनीकृत गैस है, यानी कि आयोनाइज्ड गैस को ही हम लोग क्या कहते हैं सर, प्लाज्मा कहते हैं। तो कोई भी आपसे पूछे कि प्लाज्मा अवस्था क्या होता है तो झट से नहीं कह दीजिएगा चतुर्थ अवस्था। चतुर्थ अवस्था है सबको मालूम है, क्या है, आप कहेंगे आयनीकृत गैस है, आयोनाइज्ड गैस है। आप कहेंगे कैसे, तो मेरे मित्र ध्यान में रखेंगे कि जो नॉर्मल गैस है उसको तो आप सॉलिड लिक्विड गैस के कैटेगरी में रखे ही रखे हैं। तो ये जो गैस होते हैं ये आयोनाइज्ड नहीं होते हैं, इसमें आवेश नहीं होता है। लेकिन जब हम इसी गैस से इलेक्ट्रिसिटी प्रवाहित करते हैं और गैस हमारा आवेशित हो जाता है, आयोनाइज्ड हो जाता है, तो वो हमारा गैस क्या कहलाता है, प्लाज्मा कहलाता है। तो हमेशा ध्यान में रखना है कि आयनीकृत गैस ही क्या है, तो सर प्लाज्मा है, या plasma state is the form of ionized gas. ये क्या है, आयनीकृत गैस का रूप है। नियॉन साइन बल्ब में भी नियॉन गैस भरा हुआ रहता है, इलेक्ट्रिसिटी जैसे ही मिलता है गैस आयोनाइज्ड हो जाता है, आयनीकृत हो जाता है, इसीलिए हम लोग क्या कहते हैं उसमें प्लाज्मा की मौजूदगी होती है। फ्लोरोसेंट ट्यूब में हीलियम और अन्य गैस होते हैं, जैसी ही इलेक्ट्रिसिटी प्रवाहित होती है तो हम लोग कहते हैं सर ये आयोनाइज्ड हो गई, मतलब उसमें प्लाज्मा की मौजूदगी हो गई। ध्यान में रखेंगे पंचम अवस्था BEC Bose Einstein condensate state कहते हैं। और ये अवस्था क्या होती है, तो सर गैस को अत्यधिक ठंडा करने पे प्राप्त होता है। और अत्यधिक ठंडा कब किया जाता है, तो सर एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर, शून्य तापमान पे। ये बेसिक जानकारी आप सबों को कहीं ना कहीं पहले से मालूम हो। लेकिन सबसे बड़ा सवाल क्या है सर, कुछ चीजें ऐसी होती है जिसमें पदार्थ का एक अवस्था से दूसरे अवस्था में रूपांतरण होता है और हम लोगों को फंसा लिया जाता है छोटा छोटा टर्म। तो आज से सर फंसना नहीं है, बस इस स्लाइड पे आना है। मेरे मित्र ध्यान दीजिएगा, कि पदार्थ के अवस्था में परिवर्तन यानी कि सॉलिड से लिक्विड में, लिक्विड से गैस में हम दाब और ताप के सहारे आ सकते हैं। और यहाँ पे हम लोग बेसिकली किसकी बात करेंगे, यहाँ पे हम लोग बात करेंगे बेसिकली थर्मल एनर्जी की। किसकी बात करेंगे? थर्मल एनर्जी की, यानी कि ऊष्मीय ऊर्जा की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे सर? ऊष्मीय ऊर्जा की बात करेंगे। तो यहाँ पे जो भी आप परिवर्तन देखेंगे वो किसके सहारे सर? हीट के सहारे। मैंने आपको क्या बोला कि सर पदार्थ के अवस्था में परिवर्तन दाब और ताप दोनों के सहारे किया जाता है। हम यहाँ पे ऊष्मा की बात कर रहे हैं। मेरे मित्र यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि सर ये सॉलिड है, ये क्या है सर? लिक्विड है, ये गैस है और ये प्लाज्मा है। ध्यान में रखिएगा कि बीईसी को यहां से अलग कर दिया गया है क्योंकि बीईसी सर एक अलग स्टेट में जाके फॉर्मेशन होता है और उसका वास्तविक रूप में यानी कि हमारे डेली लाइफ में, हमारे लैब में सर उस स्टेट को फॉर्म करना सर बहुत मुश्किल होता है। लेकिन ये जो सॉलिड लिक्विड गैस और प्लाज्मा है ये कहीं ना कहीं आपस में सर एक दूसरे से कनेक्टेड है। कैसे, तो ध्यान दीजिएगा मेरे मित्र। यहाँ पे आप सॉलिड देख रहे हैं और जब आप सॉलिड को गर्म करोगे तो दो चीजें आपको देखने को मिलेगी। ध्यान से समझिएगा चीजों को, सारी चीजें क्लियर हो जाएगी। जब आप किसी भी सॉलिड को गर्म करेंगे सर तो आपको दो चीजें देखने को मिलेगी, या तो सॉलिड लिक्विड में बदल जाएगी गर्म करने के बाद, या फिर क्या होगा तो सर सॉलिड सीधे गैस में बदल जाएगी। तो मेरे मित्र यहीं पे आपको याद रखना है कि अगर सॉलिड लिक्विड में बदल रही है गर्म होने के बाद तो इसको हम लोग क्या कहते हैं? द्रवीकरण कहते हैं, और इंग्लिश में क्या कहते हैं? मेल्टिंग कहते हैं। सॉलिड जब लिक्विड में बदल रही है, अगर सॉलिड हमारा लिक्विड में बदल जाए, सॉलिड हमारा किस में बदल जाए? लिक्विड में बदल जाए, ये प्रक्रिया हमारा क्या कहलाएगा? मेल्टिंग कहलाएगा, जिसको आप क्या कह सकते हैं? द्रवीकरण कह सकते हैं। तो एक चीज तो आपका क्लियर हो गया सर कि सॉलिड का लिक्विड में बदल जाना आप कहेंगे द्रवीकरण या फिर मेल्टिंग कहलाएगा। जिस टेम्परेचर पे होगा उसको हम लोग क्या कहेंगे? द्रवणांक बिंदु कहेंगे या सर मेल्टिंग पॉइंट कहेंगे। ध्यान देना, सॉलिड जब लिक्विड में बदला तो आपने द्रवीकरण बोल दिया, लेकिन मेरे मित्र ध्यान में आपको यह भी रखना है कि आपने किसी सॉलिड को गर्म करा और वो लिक्विड में नहीं आया, सॉलिड लिक्विड के फॉर्म में नहीं आया, सीधे किसमें आ गया सर? सॉलिड सीधे गैस में आ गया। सॉलिड किसमें आ गया सर? सीधे गैस में आ गया। तो मेरे मित्र आप सभी ध्यान में रखेंगे कि अगर किसी सॉलिड को गर्म करने पर वे लिक्विड अवस्था में आए बिना गैस में बदल जाता है तो उस प्रक्रिया को सब्लिमेशन बोला जाता है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं? ऊर्ध्वपातन कहते हैं। क्या कहते हैं सर? ऊर्ध्वपातन कहते हैं, ऊर्ध्वपातन कहते हैं। तो आप इस चीज को कंठाग्र कर लेंगे कि सॉलिड का डायरेक्ट गैस में परिवर्तित हो जाना, सॉलिड का डायरेक्ट गैस में परिवर्तित हो जाना क्या कहलाएगा? ऊर्ध्वपातन कहलाएगा। एग्जाम्पल के रूप में आप किसको देख सकते हैं सर? तो आप कहेंगे सर नौसादर को देख सकते हैं, अमोनियम क्लोराइड जिसको बोलते हैं, कपूर हो गया सर, आयोडीन हो गया सर।
इसके बाद सर, तो सर ठोस CO2 हो गया, ये सब के सब क्या है सर? सब्लिमेटिंग सब्सटेंस है। मेरे मित्र ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा और, कि जब आपने सॉलिड को गर्म करा तो लिक्विड में बदला, आपने बोला सर द्रवीकरण कहलाएगा, मेल्टिंग, कोई दिक्कत नहीं है हमें। जब सॉलिड को आपने गर्म करा तो ये सर सीधे गैस में बदल गया, तो आपने बोला सर ऊर्ध्वपातन, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मेरे मित्र जब आप गैस को यहाँ पे ठंडा करोगे ये किस में बदल जाएगा? सॉलिड में बदल जाएगा। तो आप याद रखना इस प्रक्रिया को डिपोजिशन कहते हैं। क्या कहते हैं सर? इस प्रक्रिया को डिपोजिशन कहते हैं। और सब्लिमेशन प्रक्रिया का जस्ट उल्टा क्या होता है? डिपोजिशन। सब्लिमेशन प्रक्रिया का जस्ट उल्टा क्या होता है? डिपोजिशन होता है। ये चीज भी आपको याद रखना होगा क्योंकि आपके कई एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। कैसे? ऐसे नहीं कि सब्लिमेशन का उल्टा डिपोजिशन होता है, ऐसे पूछा गया तब तो हो गया चला। आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि जब किसी गैस को ठंडा किया जाता है तो वो सीधे सॉलिड रूप में परिवर्तित हो जाते हैं, प्रक्रिया कहलाता है। आप कहेंगे सर डिपोजिशन कब? जब पढ़ ले रहेंगे तब। तो याद रखिएगा कि सब्लिमेशन में सॉलिड जो है वो सीधे किस में बदलेगा? गैस में, बिना लिक्विड स्टेट में आए हुए। जबकि डिपोजिशन में क्या होगा सर? गैस जो है सीधे सॉलिड में बदल जाएगा बिना लिक्विड में, लिक्विड स्टेट में आए हुए। तो सब्लिमेशन, डिपोजिशन और मेल्टिंग, ये चीज आपको समझ में आ गई। अब मेरे मित्र आगे बढ़ते हैं। मेरे मित्र जब आपने सॉलिड को गर्म किया तो ये लिक्विड में बदला। अगर आप लिक्विड को और हीट दोगे तो क्या होगा? आप कहोगे सर जो लिक्विड है वो भाप बनना शुरू हो जाएगा। इस प्रक्रिया को वेपोराइजेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वेपोराइजेशन। हिंदी में क्वथन बोलते हैं या बॉइलिंग भी बोलते हैं। जिस टेम्परेचर पे होता है उसको हम लोग क्वथन बिंदु कहते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि सर लिक्विड जो गैस में परिवर्तित होगा वो प्रक्रिया वेपोराइजेशन कहलाएगा, यानी कि वाष्पन कहलाएगा। बिल्कुल सही सर, हमेशा ध्यान में रखिएगा कि लिक्विड का गैस में परिवर्तित हो जाना क्या कहलाएगा? वेपोराइजेशन, यानी कि वाष्पन कहलाएगा। और मेरे मित्र आप सभी को अभी जस्ट मैंने बताया है कि plasma States kya Hai. आप कहेंगे झट से सर आवेशित गैस के कण है, आयोनाइज्ड गैस है। तो चेला जी जब इस गैस के अणु को, जब इस गैस के अणु को आप किसी भी तरीके से क्या करते हैं, आयोनाइज्ड कर देते हैं, आयोनाइज कर देते हैं, यानी कि इस पे आवेश ले आते हैं, तो सर आपका कौन सा स्टेट बन जाता है? प्लाज्मा स्टेट बन जाता है, यानी कि पदार्थ की चतुर्थ अवस्था आपको मिल जाती है। ध्यान में रखेंगे कि सॉलिड को गर्म किए लिक्विड में बदल गया, क्या कहलाएगा? आप कहेंगे सर मेल्टिंग कहलाएगा। जब हमने लिक्विड को गर्म किया ये गैस बन गया, आप कहेंगे सर वेपोराइजेशन। और वेपर यानी कि गैस को जब आयोनाइज कर देंगे तो ये किसमें बदल जाएगा? सर प्लाज्मा में बदल।
मेरे मित्र ये तो हो गया सीधा, आप एरो देख रहे हैं क्या है सर, सीधा हीट देते गए, सॉलिड को भी हीट दिया, लिक्विड में बदल गया, लिक्विड को भी आपने हीट दिया, किसमें बदल गया, गैस में। और गैस को यहाँ पे हीट नहीं दिया आपने, गैस को आपने इलेक्ट्रिसिटी दिया, करंट दिया, तो ये किसमें बदल गया सर, प्लाज्मा स्टेट में बदल गया। अब मेरे मित्र जब आप गैस के कणों को डीआयोनाइज्ड कर देंगे, यानी कि उससे जो करंट है उसको हटा लेंगे, तो वो सर नॉर्मल गैस के कण हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, नॉर्मल गैस के कण हो जाएंगे। यानी कि प्लाज्मा स्टेट जो आयनीकृत गैस है, उस आयनीकृत गैस में से आयन को हटा लेंगे तो हमको नॉर्मल गैस मिल जाएगा। अब उसी गैस को ठंडा कर देंगे, यानी कि टेम्परेचर लो कर देंगे, तो सर कंडेंसेशन की प्रक्रिया होगी, जिसको हम लोग संघनन कहते हैं, जिसमें गैस ठंडा होने के बाद किसमें बदल जाता है, द्रव में बदल जाता है। आप कहेंगे ये तो हम नहीं देखे हैं कभी, ये चला रोज देख रहे हो अपने किचन में। जब आप खाना बनाते हो तो खाना बनाते वक्त आप देखते होंगे कुकर या आपके कढ़ाई से कुछ भाप निकल के किचन के शेड में जमा हो जाता है। जब खाना बनाना बंद हो जाता है तो वो सर भाप वाटर के ड्रॉप के रूप में नीचे गिरना शुरू होता है। ये है तो कंडेंसेशन है, संघनन है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि गैस के कण बहुत हाईली एनर्जेटिक होते हैं, ऊपर से आप उसको हीट देते रहते हो तो वो जल के सतह को छोड़ करके किचन के शेड में चला जाता है। लेकिन जैसे ही वो ठंडा होता है और सब गर्मी शांत हो जाता है, मतलब क्या हुआ कि उसका पूरा एनर्जी लॉस हो जाता है, और जब वो लॉस हो जाता है तो सर संग्रहित हो जाता है, और जब गैस संग्रहित हो जाता है तो किसमें बदल जाता है, द्रव में। तो गैस का द्रव में बदलना संघनन कहलाता है, हमेशा ध्यान में रखें। गैस का द्रव में बदलना क्या कहलाता है, संघनन कहलाता है। और ध्यान में रखेंगे ये प्रक्रिया में क्या होता है, तो सर गैस की ऊर्जा की हानि हो जाती है, एनर्जी लॉस हो जाती है, इसीलिए बेचारा क्या होता है, कलेक्ट हो जाता है और आपको वाटर ड्रॉपलेट्स के रूप में दिखता है। और मेरे मित्र जब वो लिक्विड में बदल जाता है तब उसी लिक्विड को आप क्या करते हो सर, और टेम्परेचर को कम कर देते हो तो वो फ्रीज हो जाता है और किसमें बदल जाता है सर, सॉलिड में बदल जाता है। मतलब ये हुआ कि सर यहां पे जो आप देख रहे हैं ये क्या है, पदार्थ के अवस्था में परिवर्तन है। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, interchanging of the state of matter, जिसमें सॉलिड लिक्विड में बदलता है, लिक्विड गैस में और गैस प्लाज्मा में। और हम चाहें तो इसका उल्टा भी कर सकते हैं, जब प्लाज्मा को क्या करेंगे सर, डीआयोनाइज्ड करेंगे, यानी कि उससे आयन हटा देंगे तो वो गैस में परिवर्तित हो जाएगा। गैस को ठंडा करेंगे तो संघनित होकर के द्रव में बदल जाएगा, और जब द्रव को और ठंडा करेंगे तो सर क्या हो जाएगा, सॉलिड में बदल जाएगा। मेरे ख्याल से अब आपको कहीं पे भी सब्लिमेशन से संबंधित क्वेश्चन पूछा जाए, कहीं पे भी आपको डिपोजिशन से संबंधित क्वेश्चन पूछा जाए, कंडेंसेशन से संबंधित क्वेश्चन पूछा जाए, प्लाज्मा स्टेट का डीआयोनाइजेशन और आयोनाइजेशन क्या होता है इससे संबंधित क्वेश्चन पूछा जाए, या फिर आपको interchanging of states of the matter से संबंधित कोई भी क्वेश्चन पूछा जाए, मेरे ख्याल से इस छोटे से वीडियो के सहारे आप उसका जवाब 100% दे सकते हैं।
साथ ही उम्मीद करते हैं ये छोटा सा वीडियो आप सबों को अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और हाँ, अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि इस तरह के एग्जाम रेलेवेंट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे और आप उसको सबसे पहले देख पाओ। मिलते हैं फिर अगले वीडियो सेशन में, तब तक के लिए best of luck, thank you, have a nice.